तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो हमारा फैन का capacitor होता है, इसी से ही आप लोग कैसे हमारा जितने भी सारे बड़े बड़े वाट का MCPCB होता है उनको जला सकते हो। जैसे कि वीडियो में देख सकते हो ये एक 36 वाट का MCPCB है। हो सकता है आपके पास इससे ज़्यादा वाट का होगा या फिर इससे थोड़ा सा कम वाट का होगा। तो ये जो मैंने आपको सर्किट बनाकर दिखाऊंगा ये हमारा लगभग सारे जितने भी सारे बड़े बड़े MCPCB आता है, यानी कि 30 वाट से लेकर हमारा 60-70 वाट तक का जितने भी सारे बड़े बड़े MCPCB होता है उनको आराम से जला देगा। तो चलिए दोस्तों ये सर्किट कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको एक फैन का capacitor चाहिए और आप जो भी capacitor ले रहे हो वो capacitor सही होना चाहिए। अगर ख़राब होगा तो ये सर्किट काम नहीं करेगा और हमारा MCPCB नहीं जलेगा। बाकी capacitor का वैल्यू को मैं आपको बता देता हूँ, इसके ऊपर लिखा होता है ये हमारा पुराना हो चुका है तो इसीलिए यहाँ से मिट चुका है। तो मेरा याद है इसका वैल्यू है two point five zero M F D, यानी कि टू पॉइंट फाइव माइक्रोफैराडे का ये capacitor है। अगर आपके पास 2.5 का नहीं है तो आप यहाँ पर 3.5 माइक्रोफैराडे का भी ले सकते हो। और वोल्टेज देखिए 440 वोल्ट एसी। और इसमें देख सकते हो दो वायर होता है और ये दोनों वायर में कोई भी प्लस माइनस यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता है। तो इसके बाद देखिए आपको इस प्रकार की चार डायोड चाहिए और ये चारों डायोड का नंबर समान है। दोस्तों इनका नंबर है सिक्स ए यू. अगर आप इसको खरीदने के लिए electronics की दुकान पर जाएंगे तो उनको बोल देंगे कि 6 एम्पेयर का डायोड दे दो, तो वो आपको इस प्रकार की डायोड दे देंगे। दोस्तों डायोड में देखिए हमारा दो भाग होता है, एक हमारा काला रंग का और एक हमारा सफ़ेद रंग का। तो ये जो काला रंग का भाग होता है दोस्तों ये हमारा डायोड का प्लस होता है, यानी कि इधर की ये जो साइड है ये डायोड का प्लस है यानी कि पॉजिटिव। और ये जो हमारा सफ़ेद रंग का ये हमारा जो भाग है ये हमारा डायोड की नेगेटिव होता है। तो दोस्तों बहुत सारे लोग अभी बोलेंगे कि मैंने उल्टा बोल रहा हूँ, लेकिन दोस्तों ये मैंने सही बोल रहा हूँ। अगर आपको जानना है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया हूँ वीडियो का, डायोड की पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में अच्छे से उस वीडियो में मैंने आपको बताया हूँ, तो वो वीडियो एक बार देख लेना, उसके बाद ये वीडियो को देखना, आपको अच्छे से पता चल जाएगा। तो दोस्तों अभी हम ये चारों डायोड से ब्रिज रेक्टिफायर बनाएंगे। तो कैसे बनाएंगे मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये जो दोनों डायोड देख रहे हैं इनका जो ये हमारा ब्लैक कलर का जो साइड है, ये जो हमारा दो भाग है ये हमारा काला रंग का है, तो इनको मैंने आपस में एक साथ इस प्रकार से सोल्डरिंग कर लूंगा। ये देखिए दोस्तों इसी प्रकार से। और दोस्तों अभी ये जो दोनों डायोड देख रहे हैं इनका जो सफ़ेद रंग का भाग है ये दोनों को भी मैंने इस प्रकार से सोल्डरिंग कर लूंगा। तो देखिए दोनों डायोड की जो ब्लैक वाला साइड है इसको एक साथ सोल्डरिंग कर लिया हूँ और ये दोनों डायोड की जो हमारा सफ़ेद वाला साइड है इसको भी मैंने एक साथ सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो दोस्तों अभी हमें क्या करना है कि ये जो हमारा दो पेयर बना हुआ है इसको हमें कुछ इस प्रकार से सोल्डरिंग कर लेना है। आप चाहो तो इस प्रकार से कर सकते हो या फिर उल्टा सीधा जैसे ये दोनों पैर बनाने के बाद आपको ये इसको इसी प्रकार से सोल्डरिंग कर लेना है। तो देखिए मैंने ये दोनों पॉइंट को अभी सोल्डरिंग कर लिया हूँ और ये हमारा चार डायोड मिलकर अभी ब्रिज रेक्टिफायर बन चुका है। तो अभी मैंने ये ब्रिज रेक्टिफायर को ले रहा हूँ। इसमें देखिए एक डायोड का जो सिल्वर वाला साइड और एक डायोड का जो ब्लैक वाला साइड, ये जो हमारा दोनों पॉइंट मिला हुआ है इसी के साथ हमें ये capacitor का जो दो वायर है इनमें से किसी भी एक वायर को यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेना है। तो दोस्तों देखिए मैंने ये वाला वायर को यहाँ पर सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो इसके बाद मैंने फिर से एक छोटा सा capacitor ले रहा हूँ। ये हमारा डीसी capacitor है और इसमें हमारा प्लस माइनस होता है। ये देखिए ये जो माइनस वाला पट्टी यहाँ पर दिख रहा है, ये वाला लेग हमारा माइनस है। मैंने यहाँ पर येलो कलर की वायर को सोल्डरिंग किया हूँ और बाकी ये हमारा जो खाली वाला साइड है ये हमारा प्लस है, इसमें मैंने रेड कलर की वायर को सोल्डरिंग किया हूँ। और इसका वैल्यू देख सकते हो 400 वोल्ट 3.3 माइक्रोफैराडे का है। तो अगर आपके पास 3.3 माइक्रोफैराडे का नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर 2.2 माइक्रोफैराडे का भी ले सकते हो, लेकिन 400 वोल्ट का होना चाहिए। और इसका माइक्रोफैराडे 10 से भी कम होगा तो भी चल जाएगा, किसी भी प्रकार का माइक्रोफैराडे का ले सकते हो। और वोल्टेज होना चाहिए 400 वोल्ट। तो दोस्तों इसको कैसे यहाँ पर सोल्डरिंग करना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये जो हमारा दोनों डायोड का सिल्वर वाला सिरा है, इसके साथ आपको capacitor का जो प्लस वाला वायर है यानी कि रेड कलर की वायर, इसको सोल्डरिंग कर लेना है। और बाकी ये जो दोनों डायोड का हमारा ब्लैक वाला सिरा है, इस पॉइंट के साथ हमें capacitor का जो माइनस वाला वायर है येलो कलर का, इसको हमें यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ ऐसे ही आपको capacitor को कनेक्शन करना है। तो दोस्तों ये capacitor को इस प्रकार से कनेक्ट कर लेने के बाद हमें यहाँ पर आउटपुट में दो वायर को लगाना है, जिससे कि हमारा MCPCB जलेगा। तो MCPCB को जलाने के लिए प्लस और माइनस दो वायर चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो वायर ले रहा हूँ, ये रेड कलर का हमारा प्लस होगा और येलो कलर का माइनस होगा। तो देखिए दोस्तों ये जो रेड कलर का प्लस होगा हमारा MCPCB को जलाने के लिए, इसको हमें ये capacitor का जो प्लस है इसी के साथ सोल्डरिंग करना है। और इसके बाद दोस्तों ये जो हमारा येलो कलर का वायर है, इसको मैंने capacitor का जो माइनस वाला वायर यहाँ पर सोल्डरिंग हुआ है इसी के साथ मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी हमारा ये दोनों वायर में हमारा MCPCB जल जाएगा। और बाकी रहा यहाँ पर हमारा एसी का कनेक्शन, यानी कि जो हमारा घर का लाइन का जो दो वायर होता है वो कहाँ पर देना है मैं आपको बता देता हूँ। ये जो हमारा capacitor का ये वाला वायर बचा हुआ है, इसमें हमारा 220 वोल्ट एसी का एक वायर को दे देना है। और बाकी यहाँ पर देखिए ये हमारा दोनों डायोड का ये वाला जो पॉइंट बचा है इसके साथ 220 वोल्ट एसी का दूसरा पॉइंट को दे देना है। तो जैसे बताया था वैसे ही मैंने यहाँ पर 220 वोल्ट एसी का दो वायर को कनेक्ट कर लिया हूँ। और बाकी ये जो हमारा MCPCB का प्लस और माइनस दो पॉइंट था इसके साथ मैंने ये दोनों वायर को सोल्डरिंग कर लिया हूँ, जो कि वीडियो की पहले में बताया था कि ये दोनों वायर हमारा MCPCB में लगेंगे। तो यहाँ पर हमारा काम बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, सिर्फ हमें यहाँ पर 220 वोल्ट एसी सप्लाई देना है। तो चलिए मैंने यहाँ पर स्विच को ऑन कर लेता हूँ। और ये देखिए दोस्तों स्विच को ऑन करने के तुरंत बाद ही हमारा ये जो MCPCB प्लेट है ये हमारा जलना स्टार्ट कर चुका है। काफ़ी अच्छा रोशनी दे रहा है, आप लोग देख सकते हो वीडियो में। और जब आप इसको घर पर बनाओगे तब आपको पता चल जाएगा कितना अच्छा ये लाइट देता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो हमारा सर्किट है ये आपको शायद अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है और आप सभी को भी पता है। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपने हमारा चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।